हेलो बच्चों, आज हम आपके बहुपद पाठ में चर्चा करेंगे बहुपदों के लिए विभाजन एल्गोरिथम की। इसमें हम जानते हैं भाज्य बराबर होता है भाजक गुना भागफल प्लस शेषफल के। विभाजन एल्गोरिथम के अनुसार दिए गए बहुपद p of x और शून्येतर बहुपद g of x के लिए दो ऐसे बहुपदों q of x तथा r of x का अस्तित्व है कि p of x बराबर होगा g of x Guna q of x plus r x के, जहां r of x शून्य है या r x की घात जी x की घात से कम है। इसकी मदद से अब हम अब आपकी प्रश्नावली को हल करते हैं। देखिए पहला प्रश्न क्या कहता है, विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग करके निम्न में p of x को g of x से भाग देने पर भागफल तथा शेषफल ज्ञात कीजिए। P of x हमारे पास है x की घात तीन माइनस तीन x की घात दो प्लस पाँच एक्स माइनस तीन। इसको हमें g of x, x की घात दो माइनस दो से भाग देना है। आप देखिए इसको हम x से गुना करेंगे तो हमें मिलेगा x की घात दो गुना x, तो हमें प्राप्त हुआ माइनस एक्स की घात तीन जो कैंसिल हो गया, और x को दो से गुना किया तो माइनस दो एक्स आया, तो हमें प्राप्त हुआ माइनस तीन एक्स की घात दो, और यहाँ पर माइनस माइनस प्लस हो गया पाँच एक्स और दो एक्स हो गया सात एक्स माइनस तीन। अब हम माइनस तीन से एक्स स्क्वायर माइनस टू की गुना करेंगे तो हमें मिलेगा तीन एक्स की घात दो प्लस छः। अब हम देखते हैं कि सात एक्स माइनस तीन माइनस छः हो जाएगा माइनस नौ, तो हमारे पास क्या बचा, भागफल x माइनस तीन और शेषफल सेवन एक्स माइनस नौ। समझ में आया? चलिए दूसरा प्रश्न करते हैं। यहाँ हमारे पास p of x है x की घात चार माइनस तीन एक्स की घात दो प्लस चार एक्स प्लस पाँच। इसको हमें भाग देना है g of x, x की घात दो प्लस एक माइनस एक्स। पहले हम इसको ऐसे लिख लेते हैं, x की घात दो minus x plus one standard form में। अब हमने x की घात दो को किससे गुना करें जो हमें x की घात चार आ जाए। आप देखिए x की घात दो गुना x की घात दो को करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा x की घात चार।
और x की घात दो को x से करेंगे तो मिलेगा माइनस एक्स की घात तीन और x की घात दो को एक से करेंगे तो हमें मिलेगा x की घात दो। अब आप देखिए x की घात चार माइनस एक्स की घात चार ये कैंसिल हो गए और हमारे पास माइनस तीन एक्स की घात दो और माइनस एक्स की घात दो क्या हो गया, माइनस चार एक्स की घात दो। यहाँ पर माइनस एक्स की घात तीन, क्योंकि कोई भी यहाँ पे x की घात तीन नहीं है इसलिए ये हमारे पास आ जाएगा x की घात तीन प्लस साइन से। तो x की घात तीन माइनस चार एक्स की घात दो प्लस चार एक्स प्लस पाँच हमारे पास बचा। अब हमें x की घात तीन चाहिए तो हम x की घात दो को किससे गुणा करेंगे, x की घात दो को x से गुणा करेंगे तो हमें मिलेगा x की घात तीन। इस प्रकार हमने x की घात तीन, अब x को x से करेंगे तो माइनस एक्स की घात दो और x को एक से करेंगे तो हमें मिलेगा x। अब इन सब की साइन आप बदल देंगे माइनस करके, तो ये हो गया x की घात तीन माइनस एक्स की घात तीन कैंसिल हो गया, माइनस चार एक्स की घात दो प्लस एक्स की घात दो हो गया माइनस तीन एक्स की घात दो। यहाँ हमारे पास है चार एक्स माइनस एक्स तो हो गया तीन एक्स प्लस पाँच। अब हमें चाहिए माइनस तीन एक्स की घात दो और हमारे पास है x की घात दो, तो हम किससे गुणा करेंगे, माइनस तीन से। तो x की घात दो गुना माइनस तीन से हमें मिलेगा माइनस तीन एक्स की घात दो, जो हमें यहाँ लिखा। और हम तीन से अब x को गुना करेंगे तो माइनस तीन एक्स आएगा, यहाँ पर माइनस माइनस प्लस हो गया और माइनस तीन को एक से करेंगे तो माइनस तीन आएगा। अब हम इनके साइन चेंज कर देंगे तो सारे साइन हमारे बदल जाएंगे और हमें मिलेगा माइनस तीन एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स स्क्वायर से कैंसिल हो गया, तीन एक्स माइनस तीन एक्स से भी कैंसिल हो गया, पाँच और तीन मिला के हमें मिला आठ। अब आप देखिए हमारे पास भागफल क्या बचा, x की घात दो प्लस एक्स माइनस तीन और शेषफल बचा आठ। समझ में आया बच्चों? चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर p of x है x की घात चार माइनस पाँच एक्स प्लस छः और g of x है दो माइनस एक्स की घात दो। इसको पहले देखिए हम कैसे लिख सकते हैं, माइनस एक्स की घात दो प्लस दो।
और हमारे पास क्या है बहुपद? X की घात चार माइनस पाँच एक्स प्लस छः। अब हमें माइनस एक्स की घात दो को किससे गुना करें जो हमें x की घात चार प्राप्त हो? किससे करेंगे? हाँ बिल्कुल सही, माइनस एक्स की घात दो से। तो हमने माइनस एक्स की घात दो से गुना किया तो माइनस एक्स की घात चार आया और माइनस दो एक्स की घात दो आया। अब आप देखिए यहाँ पर हमने x की घात चार माइनस एक्स की घात चार कैंसिल हो गया और यहाँ पर बचा हमारे पास दो एक्स की घात दो, इसका साइन चेंज होने से दो एक्स की घात दो माइनस पाँच एक्स प्लस छः। अब हमें चाहिए दो एक्स की घात दो और हमारे पास क्या है? माइनस एक्स की घात दो। अब देखिए माइनस एक्स की घात दो को हम किससे गुना करें जो हमें माइनस दो एक्स की घात दो प्राप्त हो? बताइए। हम माइनस दो, हमें प्लस दो चाहिए तो माइनस एक्स की घात दो को माइनस दो से गुना करेंगे जो हमें दो एक्स की घात दो मिलेगा। यहाँ पे अगर हम साइन चेंज करते हैं तो ये कैंसिल हो गया और हमें मिला माइनस पाँच एक्स प्लस दस। तो हमारा शेषफल हुआ माइनस पाँच एक्स प्लस दस और हमारे पास भागफल आया माइनस एक्स की घात दो माइनस दो। तो बच्चों हमें मिला भागफल माइनस एक्स की घात दो माइनस दो और शेषफल प्राप्त हुआ माइनस पाँच एक्स प्लस दस। अगला प्रश्न देखते हैं। पहले बहुपद से दूसरे बहुपद का भाग करके जांच कीजिए कि क्या प्रथम बहुपद द्वितीय बहुपद का एक गुणनखंड है। ये कब होगा गुणनखंड? जब हमें शेषफल शून्य मिलेगा। तो देखते हैं भाग करके। हमारे पास पहला बहुपद है t की घात दो माइनस तीन और दूसरा बहुपद है दो t की घात चार प्लस तीन t की घात तीन माइनस दो t की घात दो माइनस नौ टी माइनस बारह। तो इसको हमने भाग देना है t की घात दो माइनस तीन से। इसको भाग देने के लिए हमें किस चीज़ का ध्यान रखना है? हमें t की घात दो को किससे गुणा करें जो हमें दो टी की घात चार मिल जाए। दो टी की घात चार मिल जाए। किससे गुना करेंगे? एक तो हमें दो चाहिए, ठीक है, और हमें क्या चाहिए? टी की घात चार चाहिए, तो दो और दो मिलके चार मिलेंगे। तो हम लेंगे दो टी की घात दो से गुना करेंगे। ये देखिए तो हमें क्या मिलेगा? दो टी की घात चार और दो टी की घात दो से तीन को गुना किया तो माइनस छः टी की घात दो मिला। अब हमने इसको साइन को चेंज कर दिया तो हमें क्या मिलेगा? ये तो कैंसिल हो जाएगा, दो टी की घात चार माइनस दो टी की घात चार। ऊपर हमारे पास क्या बचा था? तीन टी की घात तीन प्लस, अब देखिए छः का साइन बड़ा है और दो का साइन छोटा, माइनस टू है, तो हमने छः में से दो घटाया, हमें मिला चार तीन टी की घात दो माइनस नौ टी। अब हमें ध्यान देना है कि हमें चाहिए तीन टी की घात तीन और हमारे पास क्या है? टी की घात दो। अब हम इसको किससे गुना करें जो हमें तीन टी की घात तीन प्राप्त हो? किससे करेंगे? हाँ बिल्कुल ठीक, तीन टी से। ठीक है, तो तीन टी से हमने गुना करना है तो क्या मिलेगा हमें? तीन टी गुना टी की घात दो हमें देगा तीन टी की घात तीन, जो कैंसिल हो जाएगा, और तीन टी गुना माइनस तीन बनेगा माइनस नौ टी, जिसको हम साइन बदल के कैंसिल कर देंगे। तो हमारे पास क्या मिलेगा? चार टी की घात दो माइनस बारह। अब बच्चों हमें क्या चाहिए? हमें चाहिए चार टी की घात दो और हमारे पास क्या है? टी की घात दो। टी की घात दो को हम किससे गुना करें जो हमें चार टी की घात दो आ जाए? चार से करेंगे तो हम चार से गुना कर लेते हैं। यहाँ पर चार गुना टी की घात दो से मिलेगा चार टी की घात दो। चार को तीन से गुना करेंगे तो क्या मिलेगा? माइनस बारह। अब हमें देखना है कि अगर हम इनका साइन चेंज कर देते हैं तो ये कैंसिल हो जाता है और बारह माइनस बारह भी कैंसिल हो जाता है, तो हमारा शेषफल क्या बचा? ज़ीरो। तो हमने देखा क्योंकि शेषफल शून्य है इसलिए बहुपद t की घात दो माइनस तीन बहुपद दो टी की घात चार प्लस तीन टी की घात तीन माइनस दो टी की घात दो माइनस नौ टी माइनस बारह का एक गुणनखंड है। समझ में आया बच्चों? आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर हमें दिया है x की घात दो प्लस तीन एक्स प्लस एक और दूसरा हमारे पास बहुपद है तीन एक्स की घात चार प्लस पाँच एक्स की घात तीन माइनस सात एक्स की घात दो प्लस दो एक्स प्लस दो। इसमें हमें देखना है कि x की घात दो प्लस तीन एक्स प्लस एक से भाग करने के लिए हमें चाहिए तीन एक्स की घात चार।
और हमारे पास क्या है, x की घात दो। तो हमें देखना है x की घात दो को हम किससे गुणा करें जो हमें तीन एक्स की घात चार प्राप्त हो। किससे करेंगे? हाँ, तीन एक्स की घात दो से। अगर हम इससे गुणा करते हैं तो देखिए क्या मिला, माइनस तीन एक्स की घात चार, तीन एक्स की घात दो से तीन एक्स को किया तो हमें मिला तीन गुना तीन नौ एक्स की घात तीन प्लस तीन एक्स की घात दो। अब हमने इनके सब साइन बदल दिए तो हमने देखा तीन एक्स की घात चार कैंसिल हो गया, पाँच में से नौ एक्स की घात तीन माइनस करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, माइनस चार एक्स की घात तीन, और यहाँ पे माइनस सात एक्स की घात दो और माइनस तीन एक्स की घात दो से हमें प्राप्त होगा माइनस दस एक्स की घात दो। ऊपर से हमने दो एक्स को यहाँ पे हम नीचे ले आए। अब हमें देखना है कि x की घात दो को हम किससे गुना करें जो हमें माइनस चार एक्स की गुना एक्स की गुना घा, x की घात तीन मिल जाए। X की घात दो को किससे गुना करें जो हमें माइनस चार एक्स की घात तीन प्राप्त हो। किससे करेंगे? हाँ बिल्कुल ठीक, माइनस चार तो हमें चाहिए ही और हमें x भी चाहिए क्योंकि x की घात एक, दो प्लस एक हमें तीन मिल जाएगा। अब हम इसको x की घात दो प्लस तीन एक्स प्लस एक को हम माइनस चार एक्स से गुना करते हैं। अब देखिए क्या मिलेगा, माइनस चार एक्स की घात तीन माइनस बारह एक्स की घात दो माइनस चार एक्स। अब देखिए हमने क्या लिखा है यहाँ पे, माइनस चार एक्स की घात तीन माइनस बारह एक्स की घात दो माइनस चार एक्स। अब हम इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या मिलेगा हमारे पास, चा, माइनस चार एक्स की घात तीन माइनस चार एक्स की घात तीन कैंसिल हो गया, माइनस दस और प्लस बारह, तो बारह में से दस घटाएंगे क्या मिल जाएगा, दो एक्स की घात दो, और यहाँ पर भी साइन बदलने से चार एक्स और दो एक्स हमें क्या देगा, छः एक्स, और ऊपर से हमारा दो आ गया। तो हमें क्या मिला, दो एक्स की घात दो प्लस छः एक्स प्लस दो। अब फिर से ध्यान दीजिए हमारे पास क्या है बच्चों, यहाँ पे x की घात दो, और हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए दो एक्स की घात दो।
हम किससे गुना करेंगे? दो से। ठीक, अब हमें मिलेगा दो एक्स की घात दो, दो गुना तीन एक्स मिलेगा छः एक्स और दो से फिर एक को गुना किया तो हमें मिला दो। अब हमने इनके साइन बदल दिए, दो एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स स्क्वायर कट गया, छः एक्स माइनस छः एक्स भी कट गया और यहाँ देखिए दो और माइनस दो भी कट गया, तो हमें शेषफल क्या मिला? शून्य। इसलिए बहुपद x की घात दो प्लस तीन एक्स प्लस एक जो हमें बहुपद दिया है, कौन सा? तीन एक्स की घात चार प्लस पाँच एक्स की घात तीन माइनस सात एक्स की घात दो प्लस दो एक्स प्लस दो का एक गुणनखंड है। समझ में आया बच्चों? आगे देखते हैं। X की घात तीन माइनस तीन एक्स प्लस एक और दूसरी बहुपद हमें दी है x की घात पाँच माइनस चार एक्स की घात तीन प्लस एक्स की घात दो प्लस तीन एक्स प्लस एक। अब हम इसको भाग करके देखते हैं। हमें चाहिए x की घात पाँच और हमारे पास क्या है? X की घात तीन। तो हम किससे गुना करेंगे? X की घात तीन को हम गुना करेंगे x की घात दो से। देखिए तीन और दो जोड़ के हमें मिलेगा पाँच। अब हमने x की घात तीन को x की घात दो से गुना किया तो हमें क्या मिला? X की घात पाँच। और फिर x की घात दो को किससे गुना किया? माइनस तीन एक्स से, तो क्या मिला? माइनस तीन एक्स की घात तीन। अब x की घात दो को एक से किया तो हमें मिला x की घात दो। अब हमने इनके साइन बदले तो x की घात पाँच माइनस एक्स की घात पाँच कट गया। आगे देखिए यहाँ माइनस और माइनस करेंगे तो साइन हमारा बदल जाएगा। माइनस चार प्लस तीन हमें देगा माइनस एक्स की घात तीन। और यहाँ पे देखिए x की घात दो माइनस एक्स की घात दो कैंसिल हो गया, ऊपर से तीन एक्स नीचे आ गया प्लस एक। ठीक है, अब हमें चाहिए x की घात तीन और साथ में माइनस साइन चाहिए और हमारे पास क्या दे रखा है? X की घात तीन। तो x की घात तीन को हम किससे गुना करेंगे जो हमें माइनस एक्स की घात तीन मिल जाए? हाँ बिल्कुल ठीक है, माइनस एक से। ठीक है, तो माइनस एक को x की घात तीन से करेंगे तो माइनस एक्स की घात तीन, माइनस एक को माइनस तीन एक्स से करेंगे तो प्लस तीन एक्स आएगा और माइनस एक को प्लस एक से करेंगे तो माइनस एक आएगा। अब आप ध्यान से देखो, ये हमने साइन चेंज हो जाएंगे तो x की घात तीन माइनस एक्स की घात तीन कैंसिल हो गया, ये साइन चेंज होके कैंसिल हुआ। यहाँ पे देखिए तीन एक्स और माइनस तीन एक्स भी कैंसिल हो गया, लेकिन यहाँ पे ध्यान दीजिए, यहाँ हमें लगता है कि वन और माइनस वन, एक और माइनस एक कैंसिल हो जाएगा, लेकिन नहीं, एक और एक मिलके हमें मिला दो। यहाँ ध्यान से देखिए, क्योंकि शेषफल शून्य नहीं है, इसलिए बहुपद x की घात तीन माइनस तीन एक्स प्लस एक बहुपद x की घात पाँच माइनस चार एक्स की घात तीन प्लस एक्स की घात दो प्लस तीन एक्स प्लस एक का गुणनखंड नहीं है। समझ में आया बच्चों? अब आगे हम तीसरा प्रश्न देखते हैं, जो कहता है तीन एक्स की घात चार प्लस छः एक्स की घात तीन माइनस दो एक्स की घात दो माइनस दस एक्स माइनस पाँच के अन्य सभी शून्यक ज्ञात कीजिए। यदि इसके दो शून्यक वर्गमूल पाँच बटा तीन और माइनस वर्गमूल पाँच बटा तीन हैं। बहुत ही आ, अच्छा प्रश्न है, ध्यान से देखिए हम इसका कैसे हल करेंगे। हम ये जानते हैं कि हमारे पास अगर ये दो शून्यक हैं तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, x माइनस अल्फा और x माइनस बीटा। अब हम इसको लिखेंगे x माइनस वर्गमूल पाँच बटा तीन और x minus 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 plus हो जाएगा वर्गमूल पाँच बटा तीन। अब आप देखिए इसको हम लिख पाएंगे x की घात दो माइनस पाँच बटा तीन के, ठीक है। अब हम इससे इसको भाग करेंगे x की घात दो माइनस पाँच बटा तीन से। इसमें हमें चाहिए तीन एक्स की घात चार, ठीक है। अब देखिए हमें दिया हुआ है x की घात दो माइनस पाँच बटा तीन और हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए तीन एक्स की घात चार। तो हम किससे गुणा करेंगे, तीन एक्स की घात दो से। देखिए अगर हम गुणा करते हैं तो हमें मिलेगा तीन एक्स की घात चार माइनस पाँच बटा तीन गुना तीन एक्स की घात दो। यहाँ तीन कैंसिल हो गया तो हमें क्या मिला, तीन एक्स की घात चार माइनस पाँच एक्स की घात दो। अब आप देखिए तीन एक्स की घात चार माइनस तीन एक्स की घात चार कैंसिल हो गया। यहाँ पर कोई हमारे पास एक्स की घात तीन की टर्म नहीं है तो हम क्या लिखेंगे, छः एक्स की घात तीन, यहाँ पे देखिए साइन बदल गया, माइनस दो एक्स की घात दो और प्लस पाँच एक्स की घात दो हमें क्या देगा, प्लस तीन एक्स की घात दो। ऊपर से हमारे पास माइनस दस एक्स आ गया और माइनस पाँच भी आ गया।
अब हमें ध्यान देना है, हमारे पास x की घात दो है और हमें क्या चाहिए? छः एक्स की घात तीन चाहिए। तो हम किससे गुणा करेंगे बच्चों? हम करेंगे छः एक्स से। तो छः एक्स से हमें मिलेगा छः एक्स की घात तीन प्लस शून्य एक्स स्क्वायर। क्यों? क्यों हाँ कि हमारे पास कोई भी, अगर हम x छः एक्स से गुणा करेंगे तो कोई भी हमारे पास एक्स की घात दो की वैल्यू नहीं आएगी। तो हम अब माइनस पाँच बटा तीन को किससे गुणा कर रहे हैं? छः एक्स से कर रहे हैं। तो ध्यान दीजिए, ये हम काट करके हमें क्या मिलेगा? माइनस दस एक्स। तो इस प्रकार हमें माइनस छः एक्स की घात तीन और माइनस दस एक्स प्राप्त हुआ और हमने साइन बदल के इसको काट दिया और इसके भी साइन बदल गए तो ये भी कट गया। हमारे पास क्या बचा? तीन एक्स की घात दो माइनस पाँच। अब ध्यान दो, हमारे पास है x की घात दो और हमें क्या चाहिए? तीन एक्स की घात दो। तो हम किससे गुणा करेंगे? तीन से। तो हमें मिलेगा तीन एक्स की घात दो माइनस माइनस पाँच बटा तीन गुना तीन। तीन कट गया तो हमारे पास बचा माइनस पाँच। अब ध्यान से देखो, अगर हम साइन बदल देते हैं तो ये हमारे वैल्यूज़ कट जाती हैं और हमें क्या मिलता है? शून्य। इस प्रकार हमने देखा कि हमने x की घात दो माइनस पाँच बटा तीन से दिए हुए बहुपद को भाग किया तो हमें क्या मिला? तीन एक्स की घात दो प्लस छः एक्स प्लस तीन। अब हम इसको आ, इसके गुणनखंड निकालेंगे और उनसे हम शून्य प्राप्त करेंगे। कैसे करेंगे देखते हैं। हमारे पास ये आए थे शून्य, क्या आए थे? X की घात दो माइनस पाँच बटा तीन और तीन एक्स की घात दो प्लस छः एक्स प्लस तीन। ठीक, अब इसको हम देखते हैं ध्यान से, क्या कॉमन है बच्चों इसमें? बिल्कुल ठीक, तीन कॉमन है, तीन हमने बाहर ले लिया तो हमने लिखा तीन गुना एक्स की घात दो माइनस पाँच बटा तीन, यहाँ क्या बचा हमारे पास? एक्स की घात दो प्लस दो एक्स प्लस एक। इसके भी हम गुणनखंड करेंगे। कैसे करेंगे ये आप पहले भी सीख चुके हो। तीन गुना एक्स की घात दो माइनस पाँच बटा तीन गुना इसको हम x की घात दो दो एक्स को हम इस प्रकार तोड़ करके लिख सकते हैं, x की घात दो plus x plus x plus एक। ठीक है, अब इसको ध्यान दो, इसको हम दोबारा लिख पाएंगे तीन गुना x की घात दो माइनस पाँच बटा तीन गुना, इन दोनों में क्या कॉमन है?
X कॉमन है। X हमने लिया तो यहाँ क्या बचा? X और यहाँ बचा एक। इन दोनों में क्या कॉमन है? एक कॉमन है, तो हमने लिखा एक गुना x प्लस एक। आप ध्यान से देखो बच्चों, x प्लस एक, x प्लस एक, हमारे पास एक गुणनखंड आया। दूसरा गुणनखंड क्या बचा? X प्लस एक। इस प्रकार हमारे पास दो गुणनखंड प्राप्त हुए, x प्लस एक और x प्लस एक। इसका मतलब हम अगर हम x प्लस एक बराबर ज़ीरो लिखते हैं तो हमें प्राप्त होगा x बराबर माइनस एक। ऐसे ही x प्लस एक बराबर शून्य होगा, x बराबर माइनस एक। तो इसलिए तीन x की घात चार प्लस छः x की घात तीन माइनस दो x की घात दो माइनस दस एक्स माइनस पाँच के शून्य क्या क्या हुए? ये शून्य तो हमें दिए हुए थे और दो हमने और निकाले, क्या है? माइनस एक और माइनस एक। इस प्रकार से हमें चारों शून्य प्राप्त हुए। आशा करती हूँ समझ में आ गया। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न कहता है, यदि x की घात तीन माइनस तीन एक्स की घात दो प्लस एक्स प्लस दो को एक बहुपद g ऑफ़ x से भाग देने पर भागफल और शेषफल क्रमशः x माइनस दो और माइनस दो एक्स प्लस चार हैं तो g ऑफ़ x ज्ञात कीजिए। तो हमें क्या दिया हुआ है बच्चों? भाजक है g ऑफ़ x, भागफल है x माइनस दो, भाज्य क्या दिया हुआ है? X की घात तीन माइनस तीन एक्स की घात दो प्लस एक्स प्लस दो और शेषफल क्या है? माइनस दो एक्स प्लस चार। हम जानते हैं कि भाज्य बराबर होता है भाजक गुना भागफल और प्लस शेषफल के बराबर, इसलिए हम दिए हुए बहुपद को कैसे लिख सकते हैं? G ऑफ़ x गुना x माइनस दो प्लस माइनस दो एक्स प्लस चार। इसमें ध्यान से देखो, माइनस दो एक्स प्लस चार को अगर हम इस तरफ लाते हैं तो साइन बदल जाते हैं। X की घात तीन माइनस तीन एक्स की घात दो प्लस एक्स प्लस दो माइनस माइनस दो एक्स प्लस चार बराबर होगा g ऑफ़ x गुना x माइनस दो के। माइनस माइनस यहाँ हो जाएगा प्लस दो एक्स माइनस चार। इसको हम भाग देंगे x माइनस दो से, है ना, तो हमें क्या प्राप्त होगा? G of x। अब हम कैसे इसको विभाजन करेंगे देखते हैं। X माइनस दो से भाग करेंगे x की घात तीन माइनस तीन एक्स की घात दो प्लस तीन एक्स माइनस दो का। हमें चाहिए x की घात तीन, तो हम x को बच्चों किससे गुना करेंगे जो हमें x की घात तीन आ जाए?
हाँ, बिल्कुल सही, x की घात दो से। तो हमें x की घात तीन माइनस एक्स की घात तीन आया और यहाँ पर आया x की घात दो से दो से गुणा करने से आया माइनस दो एक्स की घात दो। अब हमने इसके साइन बदल दिए तो हमें क्या मिला? माइनस तीन एक्स की घात दो प्लस दो एक्स की घात दो, इसका मतलब माइनस एक्स की घात दो और यहाँ से तीन एक्स और यहाँ से माइनस दो। अब हमें चाहिए माइनस एक्स की घात दो। हम किससे गुणा करेंगे? x को हम किससे गुणा करें जो हमें माइनस एक्स की घात दो आ जाए? हाँ, माइनस एक्स से करेंगे। तो माइनस एक्स से हम x minus दो की गुणा करेंगे तो हमें मिलेगा माइनस एक्स की घात दो प्लस दो एक्स। अब देखिए, अगर हम इनको साइन चेंज करते हैं, कट जाते हैं और हमें तीन एक्स माइनस दो एक्स मिला x minus दो। अब हम x minus दो यहाँ भी है, x minus दो यहाँ भी है, तो हम एक से गुना करेंगे तो हमें ये कैंसिल हो जाएंगे और हमारा शेषफल बचेगा शून्य। ठीक, अब हम अगला प्रश्न देखते हैं। बहुपदों p of x, g of x, q of x और are of x के ऐसे उदाहरण दीजिए जो विभाजन एल्गोरिथम को संतुष्ट करते हों तथा घात p of x बराबर हो घात q of x के। बच्चों, हम पहले से ही जानते हैं कि यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम हमें क्या कहता है? P of x बराबर g of x Guna q of x plus r of x के, जहां q of x शून्य के बराबर नहीं है और घात are of x या तो शून्य है या आर एक्स की घात जी एक्स की घात से छोटी है। हमें चाहिए घात पी एक्स की और जी एक्स की बराबर हो। भाज्य और भागफल की घात तभी बराबर हो सकती है जब भाजक एक अचर संख्या हो, इसका मतलब जिसकी घात शून्य हो। इसलिए माना p of x को हमने ले लिया तीन एक्स की घात दो माइनस छः एक्स प्लस पाँच और g of x को हमने लिया तीन। इस प्रकार हमें q of x क्या प्राप्त होगा? X की घात दो माइनस दो एक्स प्लस एक और आर एक्स हमें मिलेगा दो। देखिए, हमने आपके लिए विभाजन किया यहाँ पे तीन एक्स की घात दो माइनस छः एक्स प्लस पाँच को तीन से करेंगे तो हमें क्या मिलेगा? तीन एक्स स्क्वायर, ये कट गया, माइनस छः एक्स को है चाहिए तो हमने माइनस दो एक्स से गुणा किया, माइनस छः एक्स ये भी कट गया, पाँच, पाँच को हमने तीन से घटाया तो हमें दो प्राप्त हुआ। ठीक है, आगे देखते हैं।
यहाँ पे हमें चाहिए घात qx की और rx की बराबर होनी चाहिए। हमने इसमें ऐसा उदाहरण लिया है, दो एक्स की घात दो माइनस चार एक्स प्लस तीन को हम भाग कर रहे हैं x की घात दो माइनस दो एक्स प्लस एक से। ध्यान से देखिए, यहाँ पे हमें दो से गुना करने पर प्राप्त हुआ माइनस दो एक्स की घात दो कैंसिल हो गया। यहाँ पे हमने आ, साइन बदला तो माइनस चार एक्स और प्लस चार एक्स भी बदल गया। तीन में से दो घटाया तो एक आ गया। ध्यान से देखो, हमने पी एक्स को दो एक्स की घात दो माइनस चार एक्स प्लस तीन लिया था और हमने माना जी ऑफ एक्स कितना है, एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स प्लस एक। इस प्रकार हमें क्यू एक्स मिला दो और आर एक्स मिला एक, जो हमसे मांगा गया था। अगला देखते हैं, यहाँ पे हमें चाहिए आर एक्स की घात शून्य। माना पी ऑफ एक्स हमने लिया दो एक्स की घात दो माइनस चार एक्स प्लस तीन और जी ऑफ एक्स हमने लिया एक्स की घात दो माइनस दो एक्स प्लस एक। इस प्रकार क्यू एक्स की घात दो, क्यू एक्स बराबर हुआ दो के और आर एक्स बराबर हुआ एक के। आप देखिए यहाँ पे हमने भाग दिया और हमें क्या मिला, दो एक्स की घात दो, ये कैंसिल हो गया और फिर दो से हमने दो एक्स को किया तो माइनस चार एक्स आया, ये भी कैंसिल हो गया और तीन माइनस दो करने से हमें एक मिला। इस प्रकार हमने देखा आर एक्स की घात यहाँ पे क्या है, शून्य है। तो बच्चों अब हम आपको कुछ प्रश्न देते हैं गृह कार्य के लिए, ले लीजिए। पहला प्रश्न है, दो एक्स की घात दो प्लस तीन एक्स प्लस एक को एक्स प्लस दो से भाग कीजिए। दूसरा प्रश्न है, तीन एक्स की घात दो माइनस एक्स की घात तीन माइनस तीन एक्स प्लस पाँच को एक्स माइनस एक माइनस एक्स की घात दो से भाग दीजिए और विभाजन एल्गोरिथम की सत्यता की जांच कीजिए। तीसरा प्रश्न है, दो एक्स की घात चार माइनस तीन एक्स की घात तीन माइनस तीन एक्स की घात दो प्लस छः एक्स माइनस दो के सभी शून्यक ज्ञात कीजिए। यदि आपको इसके दो शून्यक वर्गमूल दो और माइनस वर्गमूल दो ज्ञात हैं। आइए बच्चों हम देखते हैं हमने इसमें क्या-क्या पढ़ा। इस पाठ में हमने देखा बहुपदों के लिए विभाजन एल्गोरिथम को हम कैसे प्रयोग में लाते हैं। हम जानते हैं भाज्य बराबर भाजक गुना भागफल व शेषफल होता है। विभाजन एल्गोरिथम के अनुसार दिए गए बहुपद p of x और शून्येतर बहुपद g of x के लिए दो ऐसे बहुपदों q of x तथा r of x का अस्तित्व है कि p of x बराबर होता है g of x Guna q of x plus r of x के, जहां r of x या तो शून्य होता है या आर एक्स की घात जी एक्स की घात से छोटी होती है। तो आशा करती हूँ आपको पाठ आज का समझ में आया होगा। धन्यवाद।